तो चलिए दोस्तों, अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी शंका है कि YouTube channel कैसे बनाएं, YouTube channel ग्रो कैसे करता है, YouTube channel मोनेटाइज कैसे होता है, तो मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप जो है अपने YouTube channel को ग्रो कैसे कर सकते हैं, YouTube channel को मोनेटाइज कैसे करते हैं और YouTube channel से पैसे कैसे आता है। निश्चित रूप से आप लोग ये सोच रहे होंगे कि सर आप तो तीन तीन चैनल चलाते हैं, है ना। कई लोग सोचते हैं कि सर हमारा आ, कई लोग मुझे कमेंट भी करते हैं कि सर आप जो वीडियो बनाते हो, जैसे ये वाला वीडियो बना रहा हूं तो पीछे में जो silver play button silver play button दिख रहा है, तो कई लोग बोलते हैं ये कोई बैकग्राउंड है क्या, बैकग्राउंड चेंज कर दिए हैं क्या, जबरदस्ती लगा दिए हैं क्या। ऐसा नहीं भैया, ये जो ये जो दिख रहा है वो वास्तव में सिल्वर प्ले बटन ही है और ये जो वहां से आता है उसको मैंने फ्रेमिंग करा रखा है। और निश्चित रूप से आपके सिल्वर प्ले बटन कब आएंगे, जब एक लाख सब्सक्राइबर होगा। अब आपको मैं प्रूफ के लिए बता देता हूं, आप यूट्यूब में जाएं और वहां पे ऊपर में सर्च करना केसी सर बस लिखना, केवल केसी सर लिखोगे तो भी आपको सजेस्ट कर देगा कि आगे आएगा केसी सर की क्लासेस। इसका मतलब अगर आपका चैनल बहुत सही तरीके से चल रहा है तो यूट्यूब भी आपके चैनल को सजेस्ट कर देता है। जैसे कोई सर्च कर रहा होगा ना, केसी बस लिखेगा ना, तो वो सर की क्लासेस बता देगा, मतलब केसी सर की क्लासेस, तब समझ जाना कि आपका चैनल जो है क्या जा रहा है, सर्च में जा रहा है। अगर आप किसी चैनल को सर्च करते हैं, है ना, अगर आप किसी चैनल को उसके नाम से ही सर्च कर रहे हैं ना, जैसे केसी सर की क्लासेस, तो वो चैनल अगर ऊपर में आ रहा है, सबसे ऊपर में आ रहा है, तो इसे ही कहते हैं सर्च में आना। जैसे आप मेरा ये चैनल भी सर्च करके देख सकते हैं, Technical Kc Sir लिखेंगे ना तो मेरा यही चैनल ऊपर में आएगा। हालांकि ऐसे ही चैनल, ऐसे ही नाम से कई और चैनल होंगे तो उसके नीचे आएंगे, है ना। तो ये होता है चैनल को सर्च में लाना। अब इसके लिए आपको करना क्या है, तो मैं आपको बता रहा हूं, करना कुछ नहीं होता है, बस आपको जो जो भी आपको नियम बताया जाता है यूट्यूब के रिलेटेड, यूट्यूब से रिलेटेड, कि आपको चैनल बनाते समय कौन कौन से सावधानी बरतना है। तो मैं आपको बता दूं, आपको सबसे पहले एक काम करना होगा, चैनल जो बनाते हैं तो चैनल बनाते समय आपको चैनल का जो कीवर्ड रखना होता है, है ना। टेक की बात हम नहीं कर रहे हैं, जो चैनल का जो डैशबोर्ड है उसमें जब जब आप जाओगे youtube.com, उसमें आप जाओगे, है ना, ओपन करोगे डेस्कटॉप मोड में, तो वहां पे आपको चैनल कीवर्ड डालना होता है। उस चैनल कीवर्ड में आपके चैनल के नाम को ना टुकड़ों में डालना होता है। जैसे मेरे चैनल का नाम, मेन चैनल की बात कर रहा हूं, केसी सर की क्लासेस, तो मैंने उसको क्या किया है, केसी सर की क्लासेस एक बार लिख दिया, फिर केसी सर की क्लासेस को बिना स्पेस के लिख दिया, फिर केसी सर को पूरा अलग अलग टुकड़ों में लिखा है, एक, एक में केसी लिखा, उसके बाद सर लिखा, उसके बाद की लिखा, उसके बाद क्लासेस लिखा। मतलब जितने प्रकार से आप अपने चैनल के नाम को लिख सकते हैं उतने प्रकार से जरूर लिखें। और ऐसे ही जब आप कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उस वीडियो के टैग में जरूर डालें, है ना, केसी सर की क्लासेस जरूर डालें, मतलब जो चैनल आपका हो, जैसे ये मेरा चैनल है Technical Kc Sir, तो एक तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले चैनल का जो कीवर्ड होता है वहां पे मैं इसको डालूंगा। दूसरा, जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा तो जो टैग होता है वहां पे डालूंगा। और एक महत्वपूर्ण बात, इसको अगर आपने नहीं किया ना तो गड़बड़ है। आपको क्या करना है, जब वीडियो बनाते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दो तीन चीजें डालनी होती है, ध्यान दीजिएगा, दो तीन चीजें डालनी होती है। और वो दो तीन चीजें क्या है, तो चलिए मैं आपको क्रमशः बता देता हूं। तीन चीजें आपको डालना है। सबसे पहले आपने जो टाइटल लिखा होगा ना, कोई भी वीडियो में टाइटल लिखा होगा, टाइटल को कॉपी पेस्ट करो, डिस्क्रिप्शन में लगा दो सबसे टॉप में, पहला काम। दूसरा काम, आपका चैनल का जो आपने हैंडल लिया होगा, एट द रेट चैनल का नाम है ना, सभी चैनल का एक हैंडल होता है, एट द रेट चैनल का नाम। जैसे मेरे चैनल का नाम जो भी है उस चैनल से हमने हैंडल ले रखा है, तो at the rate Kc Sir की क्लासेस, ये तो उस चैनल का जो हैंडल होगा उसको भी आपको डालना है। तीसरा आपको डालना होता है हैशटैग डालना होता है, वो भी चैनल के नाम वाला, चैनल के नाम से रिलेटेड ही हैशटैग आपको जरूर डालने हैं। इतना चीज अगर आप करते हैं, उसके बाद आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं कि क्या अब आपका चैनल जो है सर्च में नहीं आ रहा है। हंड्रेड परसेंट channel search में आएगा, ये मेरा दावा है, क्योंकि यही प्रक्रिया तो मैं करता हूं ना। और ये मेरा तीसरा चैनल है, और भाई ये चैनल हमने जब बनाया है ना, तो इस चैनल में हम क्या करते हैं, जो भी प्रश्न पूछ दिया जाता है, कई लोग बोलते हैं कि सर आप क्या करते हैं, है ना, कई लोग बोलते हैं कि सर व्लॉग वीडियो बनाओ, फैमिली वाला वीडियो बनाओ, कहीं घूमने गए उसका वीडियो बनाओ। तो ये चैनल उसी टाइप का है, इसमें किसी प्रकार का वीडियो मैं अपलोड करते रहता हूं, किसी भी प्रकार का हो, व्लॉग वीडियो हो, कहीं कुछ फंक्शन हो रहा है उसका वीडियो हो, किसी भी प्रकार का, क्योंकि ये चैनल स्पेशली बनाया गया है लोगों को हेल्प करने के लिए, है ना। ये चैनल पढ़ाने के लिए नहीं है, लोगों का हेल्प हो सके। यूट्यूब से रिलेटेड आपको जो आवश्यकताएं हैं, जो आपको जरूरतें हैं, उनके आधार पर मैं आपका हेल्प कर सकता हूं। अब आपको वीडियो एडिट कैसे करना है, तो वीडियो एडिट करने के बहुत सारे एप्लीकेशन हैं। कई लोग काइन मास्टर यूज करते हैं, है ना, कई लोग बीटा यूज करते हैं, कई लोग वीएन यूज करते हैं। लेकिन आप सभी जानते हैं कि आपका जो वीडियो है उसमें जब आप वीडियो एडिट करेंगे तो कहीं पर भी किसी भी साइट का या किसी भी लोग, किसी भी कोई भी आप जिस एप्लीकेशन से बनाते हैं उसका लोगो नहीं आना चाहिए आपकी वीडियो में। तो बिना लोगो वाला, बिना वाटर वाटर मार्क वाला आपको क्या करना होगा, वीडियो बनाना है। तो उसके लिए बताने की आवश्यकता नहीं है, आप अपने विवेक का प्रयोग करके बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन है जिसका उपयोग कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, अभी अभी के डेट में, पहले तो नहीं होता था, अभी यूट्यूब ने खुद ही एक एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया है जिसमें आप बहुत ही आसानी से वीडियो एडिट कर सकते हैं और उसमें कोई वाटर मार्क नहीं। और वो किसका है, वो यूट्यूब का ही है। यूट्यूब में आपको, अब जाओगे प्ले स्टोर में तो उनका प्ले जो एप्लीकेशन आसानी से मिल जाता है और उसमें बहुत सारे फीचर दिए हुए हैं। और सबसे अच्छा कि उस एप्लीकेशन में एक और बेहतरीन फीचर है, उसमें अगर अगर आपने कोई वीडियो बनाए हैं और बहुत शोरगुल हो रहा है, ऐसे आवाज आ रहे हैं जो आपको लगता है कि अरे ये जबरदस्ती का आवाज आ गया है, इसको तो मुझे इस वीडियो नहीं, वीडियो से निकालना चाहिए, तो वहां पर वॉइस नॉइस क्लियर करके एक ऑप्शन है, एडिट करते समय उसको क्लिक कर दो, दो चार मिनट का समय लेगा और आपके वीडियो से बिल्कुल आवाज क्या हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा। अलग से कोई एप्लीकेशन के माध्यम से आवाज को क्लीन करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये है बहुत ही शानदार। इस एप्लीकेशन का मैंने कई बार उपयोग भी किया है। हालांकि मैं तो बहुत सारे एप्लीकेशन है जिसका मैं आवश्यकता अनुसार उपयोग करते रहता हूं, क्योंकि मैं दो तीन वीडियो अलग-अलग बनाते रहता हूं अलग-अलग चैनल के लिए। तो किसी एक वीडियो में मैंने अपलोड करके डाल दिया, फिर दूसरे एप्लीकेशन में कोई दूसरा वीडियो अपलोड कर रहा होता हूं, एडिट कर रहा होता हूं। मतलब अलग-अलग एप्लीकेशन आपके मोबाइल में जरूर हो, है ना, जो आप यूज करते हैं, जैसे काइन मास्टर यूज करते हैं लोग, वीएन यूज करते हैं, वीटा यूज करते हैं, और बहुत सारे हैं जिनका यूज भी आप करते होंगे, उनका आप क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से उपयोग कर सकते हैं। बट याद रखना है, वाटर मार्क नहीं होनी चाहिए। वैसे वीएन को सब लोग यूज करते हैं, मैं भी बहुत ज्यादा वीएन का यूज करता हूं। कारण यह है क्योंकि उसमें बिल्कुल भी वाटर मार्क नहीं है और उसमें ऑप्शन इतने सारे हैं ना, इतने सारे आपको ऑप्शन मिलेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड जो दिख रहा है, बैकग्राउंड को क्या कर सकते हैं, बहुत सारे उसमें कलर लगा सकते हैं। इसका जो कलर है ना, सेटिंग करने का बड़ा शानदार रहता है वीएन में। जैसे ये तो मैं अपने मोबाइल से कर रहा हूँ, मोबाइल में जैसे फिल्टर में लगा रहा हूँ, वीडियो बनाते बनाते में फिल्टर लगा रहा हूँ, बड़ा अच्छा लगता है। यहाँ पर देखिए बहुत सारे फिल्टर हम लगा सकते हैं। कई बार वीडियो बनाते बनाते ही आप लोग इस प्रकार फिल्टर लगा लीजिए, बाद में आपको ज्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं होगी। ये देखिए कौन सा फिल्टर आपको अच्छा लग रहा है, कमेंट करके जरूर बताएं। तो ये डायरेक्ट एप्लीकेशन का फीचर है, आ, कैमरा का फीचर है, मतलब हमारे मोबाइल कैमरा का फीचर है और बड़ा अच्छा लगता है इस प्रकार वीडियो बनाते हैं और आपको कुछ भी एडिट करने की आवश्यकता नहीं होगी। इस वीडियो को मैं क्या करूंगा, डायरेक्टली अपलोड कर दूंगा, क्योंकि इसमें कुछ भी गड़बड़ी नहीं है। शुरू से आखिर तक आपने देखा होगा, कहीं पर भी कुछ भी गड़बड़ी नहीं है। तो आप लोग वीडियो इस प्रकार बनाएं, आप पहले सोच लें कि क्या बोलना है, क्या करना है, कैसे वीडियो बनाना है और वीडियो को सीधा पब्लिश कर दो, क्या क्या दिक्कत है। तो निश्चित रूप से आप लोग बहुत आसानी से, बहुत ही सरल तरीके से अपना चैनल जरूर बनाएंगे और चैनल को ग्रो जरूर कराएंगे। चलिए मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।